नमस्कार, मैं हूं प्रिंस कुमार, आप देख रहे हैं बेतिया 24 न्यूज। आज आपको बताने जा रहे हैं कि द कश्मीर फाइल्स पे फिल्म तो बन गया, लेकिन द बेरोजगारी फाइल्स पे फिल्म कब बनेगा? आखिर बिहार में बेरोजगारी कब हटेगा? इस पे भी सरकार को और फिल्म एक्टरों को ध्यान देना चाहिए। द कश्मीर फाईल पे तो बहुत सारा वीडियो हमने भी बनाया है, लेकिन बहुत सारे लोगों का, लड़कों का कमेंट आ रहा था कि अभी तक एक भी वैकेंसी नहीं आ रही है। जितना वैकेंसी आ रही है उससे ज़्यादा तो उसमें घूसखोरी चल रहा है और जितने लड़के हैं उनके हिसाब से कभी भी वैकेंसी आ नहीं रही है। तो बेरोज़गारी आखिर कब ख़त्म होगा, इस पे आज हम आप लोगों से बात करने जा रहे हैं कि आप लोग भी आवाज़ उठाएं और जितने भी एक्टर बॉलीवुड के हो या भोजपुरी हो, कृपया एक बेरोज़गारी पे भी फिल्म बनाएं कि आखिर बेरोज़गारी बिहार से और भारत से कब ख़त्म होगा। आज देखिए बेरोज़गारी इतना बढ़ गया है कि बिहार के लोग और भारत के पूरे राज्य के लोग यहाँ से विदेश जा रहे हैं। तो अगर यहाँ पे रोज़गार रहता, एक भी कोई भी रोज़गार का साधन रहता तो यहाँ से बाहर नहीं जाना पड़ता। अभी देखिए बहुत ज़्यादा बेरोज़गारी बढ़ा है, इस पे भी लोगों को और नेता लोगों को ध्यान देना चाहिए और युवाओं को खासकर इसमें पूरा समर्थन करना चाहिए कि आए दिन रोज़गार बढ़े। नरेंद्र मोदी जी ने कहा था कि पकौड़ा तलो, ये कहाँ तक सही है? अगर सब युवा पकौड़ा तलने लगे तो फिर बेरोज़गारी ख़त्म तो होगी, लेकिन आखिर ये देश सेवा कौन करेगा? जो लोग चाहते हैं कि देश की सेवा करें उनके लिए भर्ती नहीं आ रही है। अभी देखिए कुछ दिन हुआ भर्ती आई थी लेकिन कैंसिल हो गई, बहुत सारी भर्तियां आ भी नहीं रही है। अभी असम राइफल की भर्ती है जो कि आई है लेकिन बहुत दिनों बाद। अभी एसएससी जीडी में भी भर्ती नहीं आ रही है। तो इस पे नेता लोगों को ध्यान देना चाहिए। मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि बहुत सारा रोज़गार देंगे, उन्नीस लाख लोगों को रोज़गार देंगे, कहाँ गया ये रोज़गार? नीतीश कुमार जी से खास उम्मीद है कि इस पे कुछ किया जाए और केंद्र सरकार से भी आग्रह है कि इस पे ध्यान दिया जाए। तो बने रहिए हमारे साथ, और भी बहुत सारे स्टूडेंट के लिए हम लोग वीडियो बनाते रहेंगे। आप लोगों का समर्थन। पत्रकार है जो कि इस पे वीडियो नहीं बना रहे हैं तो उनको बेरोजगारी फाइल्स पे भी वीडियो बनाना चाहिए। खासकर जो लोग लोगों की जो लोग छात्रों की आवाज़ को उठाते हैं उनको एक बार छात्रों के तरफ भी देखना चाहिए। अत्याचार हुआ था उस पर तो फिल्म बन गया, लेकिन एक बेरोज़गारी पे भी बनना चाहिए, क्योंकि आए दिन लगातार बेरोज़गारी बढ़ रही है और लोग इधर की उधर हो रहे हैं। लोग छात्र तरह तरह के आंदोलन कर रहे हैं। अभी N T P C R R B में जो छात्रों ने आंदोलन किया था उस पर भी देखकर और नीतीश कुमार जी को कुछ करना चाहिए, इस पे भी ध्यान दिया जाए। धन्यवाद।